हरिओम नमस्कार। आज की वीडियो है हथखोज के बारे में। यह हथखोज का पौधा है। यह तीन चार फुट तक के ऊंचा होता है। अब इसका वैज्ञानिक नाम है लिया माइक्रोफाइला और अंग्रेजी में इसको लिया कहते हैं। और मैं इसकी कुछ औषधि पर यह गर्म प्रकृति की होती है। इसके कंद जो है गाजर के समान निकलती है और इसके जी बीज पकने पर आ, काला होता है और और बीज त्रिकोण में चार चार बीज होते हैं। इसको बुलबुल नाम की पक्षी खूब खाती है। मैं इसकी कुछ परीक्षित आयुर्वेदिक प्रयोग बता रहा हूँ। मेरा आंखों देखा प्रयोग है। यह छत्तीसगढ़ के बालोद जिला के दल्ली राजहरा जो माइंस हैं, वो पल्ले माड़ी के जंगल जो होते हैं, घोड़ा गांव उधर यह खूब जंगलों में यह मिलता है आसानी के साथ। तो इस यह मधुर भी होती है और कई प्रकार के बवासीर प्रमेह आदि रोग लकवा गठियावात में ठीक करती है। जिसको गठियावात लकवा हो गया हो तो हथखोज का कंद और रसना का कंद दोनों गाजर के समान दिखे, खोद करके इसको काट करके उबाल करके आप सुखा दीजिए। उसके बाद खलबत्ते या उखली से कूट पीस करके चूर्ण बना करके इसको पुराना गुड़ के साथ में मिला करके इसको जो पक्षघात हो गया हो, लकवा हो गया है, जो खून डोनेट किया हो हॉस्पिटल में, उस मरीज को डोनेट किया गया हो, उस व्यक्ति को कमजोरी आ रहा हो तो इसके दो तीन गोली चार पाँच दिन तक की खिलाने से कैसा भी खून की उसके शरीर में कमी हो गई हो डोनेट की वजह से, उसको यह पूर्ण रूप से ठीक करते, क्योंकि यह मेरा द्वारा आजमाया हुआ तथा मेरी गुरु के द्वारा आजमाया हुआ परीक्षित प्रयोग है। लकवा पर भी यह रामबाण काम करता है। यह रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में प्रचुर मात्रा, जो आदमी कमजोर हो गया, जिसको एनीमा हो गया हो और जिसको सिकलिंग बीमारी हो, खून नहीं बनता हो, इसके लिए यह गोली, यह हथखोज रामबाण काम करते। यह पूर्ण रूप से परीक्षित आप आजमा कर देंगे, देख लेना। जिसको टीबी बीमारी हो गया हो तो हथखोज का कंद को निकाल करके चूर्ण बना करके उसमें गिलोय का चूर्ण मिला करके जो टीबी के रोगी हैं उसको हर दिन खाने से कैसा भी आपका क्षय बीमारी है, टीबी बीमारी है, उसको यह पूर्ण रूप से ठीक करती है। यह एक प्रमाणित अनुभूत आजमाई हुई औषधि है, तो इसका भी प्रयोग करके आप लाभ ले सकते हो। रसायन में रासायनिक प्रयोग जैसे करना है, ताकत बल वीर्य बढ़ाने के लिए आप प्रातः काल एक ग्राम के बराबर हस्ती करना और पलाश की जड़ को पीस करके घी में मिला करके इसको खाने से और खाने में शुद्धता बरतने से, नियम प्रतिहार करने से दीर्घायु बल वीर्य को गाढ़ा और पुष्ट करता है और शरीर में ओज और शक्ति प्रदान करता है।
और इसकी पत्तों का रोटी बनाकर खाने से गठियावात गांठ गांठ की दर्द में काम करता है। आप आटा में थोड़े थोड़े टुकड़ी कीजिए, आटा में उसको मिला करके गूंथ करके आप रोटी बनाए, फिर खाइए इसका, फिर देखो चमत्कार। इसके पत्तों में दस आठ सात आठ आदमी मिल करके खाना खा सकता है एक साथ। और गठियावात में संधिशूल में कंद का काढ़ा बना करके जोड़ों पर बफारा देने से संधिशूल नामक जो दर्द होता है, माता बहन जो चल नहीं सकता, उसके लिए भी यह रामबाण काम करता है। और इसके कंद को मिला काढ़ा बना करके उसमें मानकंद का चूर्ण मिला करके पीने से गठियावात में अत्यंत लाभकारी है। मानकंद का मैं वीडियो बनाया हूँ, आगे और बनाऊंगा जो आप लोगों को दिखाऊंगा। मानकंद दो प्रकार की होती है। यकृत विकार रोग में इसका कंद को पुनर्नवा के साथ क्वाथ बना करके पीने मात्र यकृत, पीला का रोग, पांडु रोग, पीलिया, पेट में कीड़े पड़ जाना, इसको यह हथखोज पूर्ण रूप से ठीक करता है। यह पूर्ण रूप से आजमाई हुई प्रयोग है, आप आजमा कर देखना तब बताना।